दोस्तों, इंडियन टू व्हीलर मार्केट की रेट्रो क्लासिक सेगमेंट पे जो बाइक राज कर रहा है वो है रॉयल एनफील्ड की क्लासिक 350। लेजेंड क्लासिक 350 को टक्कर देने यूएस से एक मशहूर मोटरसाइकिल ब्रांड आ रहा है इंडिया में, आज उसी के बारे में बताएंगे। तो दोस्तों, वीडियो पूरा देखिए और वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक comment शेयर जरूर करें। वैसे तो कई सारे बाइक है इस सेगमेंट में, जैसे Jawa 42, Yezdi Roadster, Benelli Imperiale, Honda Highness और भी कुछ बाइकें हैं जो रेट्रो क्लासिक सेगमेंट में आते हैं, लेकिन ये सभी बाइक पॉपुलैरिटी और सेल्स के मामले में क्लासिक 350 से बहुत पीछे है। क्लासिक 350 एक बहुत पुराना बाइक है और बहुत सालों से रेट्रो क्लासिक सेगमेंट में ये बाइक राज कर रहा है और दिन ब दिन ये मॉडर्न होते जा रहा है और इसमें नया टेक्नोलॉजी ऐड होते जा रहा है। क्लासिक 350 जो इतने सालों से किंग बन के इंडियन मार्केट में राज कर रहा है, अब इस लेजेंड बाइक को कड़ी टक्कर देने यूएस से एक बहुत बड़ा मोटरसाइकिल ब्रांड आ रहा है इंडिया में। वो ब्रांड है हार्ले डेविडसन। हार्ले डेविडसन अमेरिका का एक बहुत पुराना, बहुत मशहूर और बहुत बड़ा मोटरसाइकिल ब्रांड है जो प्रीमियम क्वालिटी का रेट्रो क्लासिक और क्रूजर बाइक बनाता है। इससे पहले भी हार्ले डेविडसन इंडिया में आया था, लेकिन 2020 में ये इंडिया से एग्जिट ले लिया था क्योंकि हार्ले डेविडसन का प्राइस रेंज बहुत ही हाई है, इंडियन मार्केट लिए ये सूटेबल नहीं है। लेकिन फिर से हार्ले डेविडसन इंडिया में आ रहा है हीरो मोटोकॉर्प की कोलैबोरेशन में। अब हीरो की मदद से इंडिया में ही मैन्युफैक्चर होगा हार्ले डेविडसन बाइक। इससे पहले भी हार्ले डेविडसन चाइना में एक अफोर्डेबल मोटरसाइकिल लॉन्च किया था किसी दूसरे कंपनी की मदद से, वो था हार्ले डेविडसन X350। लेकिन इंडिया में हार्ले डेविडसन 440 वोल्ट का झटका देने वाला है, क्योंकि इंडिया में जो बाइक हार्ले डेविडसन लॉन्च करने जा रही है वो है Harley Davidson X440। China में जो बाइक लॉन्च हुआ था इंडिया में उससे काफी पावरफुल बाइक लॉन्च होने जा रहा है। इस बाइक की बहुत सारे फोटो और टीजर रिवील हो चुके हैं और तो और लॉन्च डेट भी कंफर्म हो चुका है। जी हाँ दोस्तों, हार्ले डेविडसन की ये बाइक X440 थर्ड जुलाई इंडिया में ऑफिशियली लॉन्च होने जा रहा है। आइए उससे पहले इस बाइक को देखते हैं और इसके बारे में थोड़ा जान लेते हैं। स्टाइल और लुक्स के बारे में बात करें तो इस बाइक को देखते ही आपको प्रीमियम फील जरूर आएगा। डुअल टोन कलर यूज किया गया है इसमें, रेट्रो एलिमेंट भी बहुत सारे देखने को मिलेगा इसमें। रेट्रो फील को मेंटेन करने के लिए इसमें राउंडेड हेडलैम्प यूज किया गया है और उसमें एलईडी प्रोजेक्टर हेडलैम्प इंस्टॉल किया गया है और टर्न इंडिकेटर भी राउंडेड रखा गया है और इसमें एलईडी लाइट दिया गया है। हार्ले डेविडसन प्रीमियम क्वालिटी का बाइक बनाता है और इसमें वी ट्विन इंजन यूज होते हैं, लेकिन x440 में वी ट्विन इंजन नहीं यूज हो रहा है।
इंडिया में लॉन्च हो रहा है, इसलिए इसे एक कॉस्ट के तहत बनाया गया है। इसमें रहेगा 440 सीसी का single cylinder four stroke air and oil cooled engine, जो पावर प्रोड्यूस करेगा 40 पीएस के अंदर और टॉर्क भी 40 न्यूटन मीटर के अंदर ही जनरेट करेगा। ऑयल टैंक का डिजाइन स्लीक रखा गया है और इसमें हार्ले डेविडसन का बैजिंग भी रहेगा और ये ऑयल टैंक 13 लीटर के आसपास का ही होगा। फ्रंट में अपसाइड डाउन सस्पेंशन दिया गया है और रियर में डुअल शॉक एब्जॉर्बर दिया गया है। 100 या 110 सेक्शन के टायर रहेगा इसमें और इसमें डायमंड काट एलॉय व्हील भी रहेगा। डुअल चैनल एबीएस इस बाइक में स्टैंडर्ड आएगा और इसमें सिंगल पीस सीट ऑफर किया गया है और राइडर का सीट थोड़ा डीप रखा गया है ताकि जिन लोगों का हाइट कम है वो लोग भी कंफर्टेबली इस बाइक को चला पाएंगे और पिलियन का सीट स्पेस भी ठीक ठाक ही है और राइडिंग पोस्चर इसमें बहुत ही कंफर्टेबल होने वाला है। जो लोग हाईवे में लॉन्ग टूर करते हैं उन लोगों के लिए बहुत ही अच्छा है और जो लोग सिटी में ट्रेवल करते हैं और पिलियन के साथ ट्रेवल करते हैं उन लोगों के लिए भी कंफर्टेबल होने वाला है। और इसमें फुल्ली डिजिटल इंस्ट्रूमेंट कंसोल रहेगा जो राउंड शेप में आएगा और उम्मीद है इसमें कुछ एडवांस फीचर्स भी रहेंगे। परफॉर्मेंस भी बहुत अच्छा होगा और माइलेज 40 के आसपास मान के चल सकते हैं। ओवरऑल लुक बहुत ही आई कैची है। उम्मीद है इंडिया को एक मॉडर्न रेट्रो क्लासिक बाइक मिलने वाला है। अभी देखना है इसकी प्राइस कैसा रहेगा, क्योंकि इंडिया में प्राइस बहुत मैटर करता है। 3 लाख के अंदर अगर प्राइस रहेगा तो ठीक है, इससे ऊपर अगर प्राइस जाएगा तो दिक्कत आ सकता है। तो दोस्तों, आप में से कौन-कौन इस बाइक के लिए इंतजार कर रहे हैं और लॉन्च होते ही कौन-कौन इस बाइक को बुकिंग करने जा रहे हैं, comment सेक्शन में जरूर बताना। तो फिर मिलते हैं किसी और वीडियो में। वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक comment शेयर जरूर करें।